नमस्कार, मैं doctor Palak Jaiswal, consultant brain and spine surgeon, Nagpur, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। इस चैनल के माध्यम से हम ब्रेन और स्पाइन की बीमारी और उनके ट्रीटमेंट के बारे में जानेंगे। आज हम जानेंगे स्लिप डिस्क के पेशेंट को क्या डाइट लेना चाहिए। सबसे पहले आपको प्रोटीन रिच डाइट लेना है, यानी अपने डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा की प्रोटीन होना चाहिए। ये प्रोटीन आप प्लांट बेस्ड प्रोटीन जैसे कि दाल और वेजिटेबल से ले सकते हैं। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप एनिमल प्रोटीन जैसे कि एग्स, फिश या चिकन का भी सेवन कर सकते हैं। आपको अपनी डाइट में विटामिन्स और मिनरल्स रिच फूड का भी खास ध्यान रखना होगा। आप डाइट में कुछ स्पेशल फूड आइटम जैसे कि ड्राई फ्रूट्स, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट है अखरोट और बादाम। वेजिटेरियन लोगों के लिए अखरोट ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का बहुत अच्छा सोर्स होता है, जो इस समस्या में इन्फ्लेमेशन को कम करने और इंजरी को ठीक करने के लिए काफ़ी मददगार साबित होता है। इसी तरह बादाम में विटामिन ई भी भरपूर होता है। साथ ही बादाम में एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी कंपाउंड्स भी होते हैं। इसके साथ आप अपने डाइट में हरी एवं पत्तेदार सब्जियां, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स भी लें। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में विटामिन के भरपूर होता है। विटामिन के हड्डियों को हेल्दी रखने के लिए मदद करता है। इसके साथ ही विटामिन के कैल्शियम को अपने बोन से जोड़कर भी रखता है। इसके लिए आप सभी मौसमी हरी एवं पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक, चौलाई, मेथी, पत्ता गोभी, लौकी, भिंडी का सेवन करें। उसी तरह मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स जैसे कि दही, पनीर, छाछ आदि में कैल्शियम, फास्फोरस और प्रोटीन की कई ज़्यादा मात्रा होती है, जो कि स्पाइनल हेल्थ के लिए बहुत आवश्यक होता है। कुछ सीरियल्स जैसे कि रागी को भी आप अपने डाइट में इस्तेमाल करें। रागी कैल्शियम का अच्छा सोर्स होता है। 100 ग्राम रागी में 340 मिलीग्राम कैल्शियम की मात्रा होती है, जो कि आपकी एक दिन के कैल्शियम की आवश्यकता को काफ़ी हद तक पूरा कर सकता है। सीजनल फ्रूट्स और सिट्रस फ्रूट जैसे कि ऑरेंजेस को आप अपने डाइट में इंक्लूड करें। ऑरेंजेस में काफ़ी मात्रा में विटामिन सी होता है। विटामिन सी कोलेजन बिल्डर का काम करता है। कोलेजन शरीर के कनेक्टिव टिश्यू, लिगामेंट, मसल इनकी हेल्थ मेंटेन करने करने का काम करता है। इसके अलावा विटामिन सी एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट्स भी है। सीजनल फ्रूट्स कई विटामिन, मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट्स का सोर्स होते हैं, जो हमारे शरीर में वियर एंड टीयर रिपेयरिंग में मदद करता है। अगर आप नॉनवेज फूड लेते हैं तो एग्स और फिश भी आपके डाइट में ज़रूरी है। एग्स में vitamin D, vitamin A, vitamin B twelve के साथ साथ प्रोटीन और कैल्शियम भी होता है। फिश में विटामिन डी, विटामिन ए के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, जो डिस्क के इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है।
आप अपने डाइट में ग्रीन टी भी इंक्लूड कर सकते हैं। ग्रीन टी में काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। ये आपकी इंजरी के कारण हुए स्वेलिंग को कम करने में मदद करता है। इसी तरह कुछ हर्ब्स जैसे कि हल्दी या टर्मरिक भी यूज़ करें। ये एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल जैसे फ़ायदे होते हैं इससे। आप अपने रोज़ के डाइट में हल्दी का इस्तेमाल करें। कुछ फूड आइटम्स स्लिप डिस्क की स्थिति और उसके सिम्टम्स को बढ़ा देते हैं, जैसे कि शुगर। अधिक मात्रा में शुगर लेना शरीर में इंजरी वाले स्थान पर सूजन बढ़ा सकता है, जिससे स्पाइन रिलेटेड इशू बढ़ सकते हैं। सफ़ेद चीनी, कोल्ड ड्रिंक, मिठाई आदि अवॉइड करें। इसी तरह आपको प्रोसेस फूड भी अवॉइड करना है। प्रोसेस फूड में सोडियम, ट्रांस फैट और कई हानिकारक पदार्थ होते हैं जो आपकी स्पाइन इंजरी को बढ़ा सकते हैं, साथ ही वो दर्द और सूजन को बढ़ा देते हैं। इसीलिए jam, jelly, ketchup, ready to use करने वाले भोजन, biscuit, French fries, burger, pizza, ये सबसे परहेज करें। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि स्मोकिंग आपके रिकवरी और हीलिंग को डिले करती है। आप जितना हो सके स्मोकिंग से बचें, साथ ही अल्कोहल को भी अवॉइड करें। याद रखें, एक हेल्दी डाइट और हेल्दी वेट मेंटेन करने से आप आपकी स्पाइन को हेल्दी रख सकते हैं। इस विषय में और जानकारी के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। कुछ डाउट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।